Delight IAS पर आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। देखिए भाई आईआर का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं। देखिए, हाल ही में BBC द्वारा एक डॉक्यूमेंट्री भारतीय प्रधानमंत्री को लेकर जारी की गई है, जिसको लेकर भारत में एक बहुत बड़ा विवाद खड़ा हो गया है। ठीक है, क्या है पूरा मुद्दा, इसको ध्यान से समझेंगे, क्योंकि देखिए भारत और ब्रिटेन के संबंध जो हैं इससे काफ़ी हद तक प्रभावित हो सकते हैं। एक ट्रेड डील भी होने वाली है, उसको लेकर भी दिक्कत हो सकती है। बहुत सारी चीज़ें हैं। इवन आप अगर आप देखेंगे तो औपनिवेशिक जो मानसिकता है वो कहीं ना कहीं पर अभी भी ब्रिटेन की ख़त्म नहीं हो रही है। ठीक है, तो उस चीज़ को लेकर भी कहीं ना कहीं पर दिक्कतें सामने आ सकती हैं। भारत और ब्रिटेन के बीच में संबंध खराब हो सकते हैं। तो इस मुद्दे को हम लोग गहराई से समझने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले आप लोग देखिए कि है क्या। देखिए इसके बारे में देख लीजिए। देखो, ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन है ये, ठीक है, BBC है। इसमें इसको जो आपकी फंडिंग है ना, कंप्लीटली ब्रिटेन की गवर्नमेंट जो है वो देती है इसको, ठीक है। सरकार की तरफ से फंडिंग होती है, बट सरकार का कहना ये है कि BBC क्या दिखाएगी क्या नहीं दिखाएगी ये हमें नहीं पता है। 1954 में इसको स्टैब्लिश किया गया था और ब्रिटेन में अगर आप देखेंगे ना तो टेलीविज़न पर इसकी मोनोपोली है, मतलब एकाधिकार है, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो इससे जुड़ी हुई हैं। लंदन में इसका हेडक्वार्टर है। ये सारी चीज़ें आप लोग इसके बारे में देख लीजिए। इन्होंने क्या किया है, ये हाल में एक जो है एक डॉक्यूमेंट्री जारी की है, जिसका जो टाइटल है वो आप देखिए, इंडिया द मोदी क्वेश्चन, ठीक है। अगर किसी आ, आ, मतलब फैक्चुअल पेपर में कहीं ना कहीं पर क्वेश्चन आ जाए तो आप लोग ध्यान रखेंगे ये क्या है, किसने जारी किया है इसको। दूसरा एक चीज़ देखिए, इसका पहला पार्ट जारी किया गया था मंगलवार को, ठीक है, जिसमें इस पहले पार्ट में ना जनरली क्या दिखाया गया, भारतीय जो वर्तमान प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी, उनके बारे में उनके राजनीतिक सफर को लेकर बात की गई है, किस तरह से उनका आरएसएस से जुड़ाव रहा है, भाजपा में किस तरह से उनका कद बढ़ा है, और गुजरात के जब सीएम थे वो, उसको लेकर इस चीज़ को लेकर चर्चा की गई है, ठीक है। बट मेन जो दिक्कत है ना, गुजरात में जब दंगे हुए थे उस टाइम पे उनका क्या रोल रहा है, ठीक है। PM Modi अगर चाहते थे, इनका जो कहना है BBC का वो ये है कि अगर ये चाहते तो शायद गुजरात दंगों को लेकर चीजें रुक सकती थी या और भी चीजें हो सकती थी। ये चीज इन्होंने दर्शाने की कोशिश की है। जबकि एक चीज आप लोग समझेंगे कि देखिए BBC एक टीवी चैनल है, है ना, आप लोगों को पता है, और ऊपर से ये विदेशी है, और भारत में जो भारत का सुप्रीम कोर्ट है उन्होंने 2021 में भारतीय प्रधानमंत्री को लंबी एसआईटी की जांच के बाद, ठीक है, काफी लंबी जांच चली थी, उसके बाद क्लीन चिट दे दी गई है, ठीक है, भारतीय PM को क्लीन चिट दे दी गई है। इसका मतलब भारत की न्यायपालिका जब भारतीय प्रधानमंत्री को एकदम बरकरार, मतलब फ्री कर चुकी है इस चीज को लेकर, एकदम क्लीन घोषित कर चुकी है, तो BBC कौन होती है इस चीज को बताने वाली? BBC किस बेस पर या किस आधार पर भारतीय प्रधानमंत्री की जो छवि है उसको खराब कर सकती है? दिक्कत यहीं पर है, ठीक है। देखिए भारत में ये सीरीज रोक दी गई है, हम बताएंगे किस तरह से सरकार ने इसको रोका है, लेकिन देखिए विवाद तो खड़ा हो गया है ना। 24 जनवरी को रिलीज किया जाना था दूसरा पार्ट, लेकिन भारत में तो कोई इसको रिलीज नहीं किया गया। देखिए अब सरकार का क्या इसको लेकर रुख रहा? देखो, सरकार ने इमरजेंसी पावर्स का इस्तेमाल किया। ये थोड़ा सा हैरानी वाली चीज़ है, इसको समझ लेंगे हम लोग क्या है क्या नहीं। इस इस पावर का इस्तेमाल करके सरकार ने एक बार इसको रोक दिया है, ठीक है। पहले इसको थोड़ा देख लो। देखो क्या है, IT नियम बनाए थे सरकार ने 2021 में, उसके बारे में भी अभी देख लेंगे अगली स्लाइड पे। लेकिन इनका इस्तेमाल करते हुए जो सूचना प्रसारण सचिव है, जो सेक्रेटरी हैं, इन्होंने इस चीज़ को रोक दिया है। मतलब यूट्यूब पे जो वीडियो है उसको बैन कर दिया गया है। अगर इसको लेकर कोई ट्वीट किया गया है या सोशल मीडिया में कुछ चीज़ें वायरल की गई हैं, उन सब चीज़ों को हटा दिया गया है, ठीक है। तो भारत ने अपनी तरफ से ये चीज़ें बोली। दूसरा, भारत ने बोला कि देखो ये जो BBC की डॉक्यूमेंट्री मैंने बताया ना आपको कि सुप्रीम कोर्ट का अधिकार और कहीं ना कहीं पे विश्वसनीयता पर कहीं ना कहीं पर ये उसको खराब करने का एक प्रयास है। और दूसरा, भारत के जो विभिन्न समुदाय हैं उनके बीच में आपस में डिवाइड करने वाली चीज है और विदेशी सरकारों को कोई हक नहीं है कि भारत पर इस तरह के निराधार आरोप वो लोग लगा सकें। जल्दी से देख लो IT नियम क्या है। देखो 2021 में बनाए गए थे, इसकी जो धारा 16 है, ठीक है, सीधा सीधा एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसलिए ध्यान से इसको देख लो। इसके तहत है क्या, देखो जो सूचना और प्रसारण मंत्रालय है ना, इसके जो सचिव होते हैं, ठीक है, IAS अधिकारी होते हैं, ये सेक्रेटरी जो होते हैं, इनको ये अगर कुछ लगता है कि देखो अगर मान लीजिए इनको लगता है कि राष्ट्रीय सुरक्षा को लेकर कोई चीज दिक्कत कर रही है, ठीक है, कोई भी ऐसी चीज है जो भारत की राष्ट्रीय सुरक्षा को चुनौती उत्पन्न करती है, तो ये लोग रोक सकते हैं, ठीक है। इमरजेंसी पावर के तौर पर इसका इस्तेमाल करते हुए अंतरिम उपाय के रूप में दिशा निर्देश जारी कर सकते हैं और दूसरा इस चीज को वो रोक सकते हैं, इस पर रोक लगा सकते हैं इसके प्रसारण पर, ठीक है। तो ये चीज कहीं ना कहीं पर 2021 में जो रूल्स पारित हुए उसमें कैबिनेट को या सचिव को, सेक्रेटरी को ये पावर दी गई, ठीक है, सूचना प्रसारण मंत्रालय के जो सचिव होते हैं। भारत के विदेश मंत्रालय का क्या कहना है, उन्होंने ये बात बोली है कि देखो ये एक Propaganda का हिस्सा है। मैं आपको बताता हूं, देखो BBC ये जो कर रही है ना, ये कोई पहली बार नहीं है। इससे पहले भी अगर आप देखेंगे 2017 में BBC को पाँच सालों के लिए नेशनल पार्क में, भारत के नेशनल पार्क में जाने से या कोई भी डॉक्यूमेंट्री बनाने से बैन कर दिया गया। पता है क्यों? क्योंकि इन्होंने काजीरंगा नेशनल पार्क में बताया कि किस तरह से जो वन हॉर्न राइनो है उसकी पोचिंग मतलब शिकार होता है उसका, ये सब चीजें अलग से भारत की छवि खराब करने का प्रयास किया इसने, ठीक है। और ये इससे पहले भी जैसे अनुच्छेद 370 को जब जम्मू कश्मीर में हटाया गया था तब भी ये ऐसा ही कर चुकी है, ठीक है, लगातार भारत की छवि को खराब करने की कोशिश करती है। इवन अगर आप देखेंगे कि जो BBC है ये जो जम्मू कश्मीर को ना भारत का प्रशासकीय क्षेत्र दिखाती है, ठीक है, मतलब भारत का आंतरिक क्षेत्र नहीं मानती है, इसको बताती है कि भारत इसमें एडमिनिस्ट्रेशन कर रहा है, इस तरह का क्षेत्र है, तो ये तो अच्छी बात नहीं है ना, ठीक है। तो भारत के विदेश मंत्रालय ने वही बात बोला है कि इसमें ऑब्जेक्टिविटी की कमी है, ठीक है। ऑब्जेक्टिविटी का मतलब क्या होता है कि आप निष्पक्ष तौर पर चीजें नहीं कर रहे हो, आप किसी एक पक्ष में झुके हुए लग रहे हो, ठीक है। ये एक प्रचार सामग्री है, विदेश मंत्रालय का कहना है कि कहानी को आगे बढ़ाने के लिए बनाया गया है, ठीक है, कोई एक कहानी गढ़ी गई है उसी का एक अगला फ्लो है, उनका उनका ये बोलना है। इसमें पूर्वाग्रह है, निष्पक्षता की कमी है और सबसे बड़ी चीज औपनिवेशिक मानसिकता इसमें दिखाई देती है। देखो औपनिवेशिक मानसिकता क्यों कहा जा रहा है, एक लाइन में यह भी समझ लो। देखो ब्रिटेन का एक सोच के देखो, ब्रिटेन की कोई आ, आ, मतलब कोई एक चैनल है, BBC है मान लीजिए, है ना। अब ये थोड़ी ना डिसाइड करेगा वर्ल्ड स्तर, वैश्विक स्तर पर कि क्या सही है क्या गलत है। आप कैसे, जैसे पहले क्या होता था, औपनिवेशिक मानसिकता इसलिए कहते हैं क्योंकि जब ब्रिटेन दुनिया के देशों पर शासन करता था उस समय ब्रिटेन अपनी ही बात को सही बताता था, ठीक है, किसी ना किसी एंगल से वो इस चीज को सही घोषित करता था। तो अब भी वही कर रहा है ना। भारत में क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है उसको डिसाइड करने का अधिकार किसको है? भारत की न्यायपालिका को, ठीक है। भारत का प्रशासन है, भारत की न्यायपालिका है, विधायिका है, सब चीजें हैं। आप कौन होते हो ये डिसाइड करने वाले कि किस पर्सन का क्या रोल रहा है? ये तो अच्छी बात नहीं है ना। तो ये कहीं ना कहीं पर औपनिवेशिक मानसिकता को प्रदर्शित करने वाली चीज है। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री का क्या कहना है? देखो, ऋषि सुनक हैं, भारतीय मूल के प्रधानमंत्री हैं ये, ठीक है, पहली बार ऐसा हुआ है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं पर यह बोला जा रहा है कि जो ब्रिटेन में विपक्ष है उसको ये चीज़ एक्सेप्ट नहीं हो पा रही है कि भारत के मूल का कोई व्यक्ति प्रधानमंत्री कैसे बन गया। इन्होंने भारतीय PM का बचाव किया और उन्होंने ये बोला है कि ये जो चरित्र चित्रण किया है ना भारतीय प्रधानमंत्री का, ये सही नहीं है, ठीक है, मैं इससे सहमत नहीं हूं। उन्होंने ये बोला कि इस मुद्दे पर ना यूके की जो सरकार है इसकी स्थिति बहुत लंबे समय से स्पष्ट है, ठीक है, और वही चली आ रही है, कुछ इसमें बदलाव नहीं हम लोगों ने किया है कि अब हम कुछ और कह रहे हैं। अब इसको एक चीज समझो कि ये जो डॉक्यूमेंट्री है, ठीक है, ये बड़ी साजिश का हिस्सा है। क्यों? देखो आप समझो इसमें। सबसे पहले मैंने आपको अभी बताया कि ऋषि सुनक जो है वो भारतीय मूल के हैं, ठीक है। तो एक पक्ष ऐसा हो सकता है कि जो ऑपोजिशन है, विपक्ष है जो ब्रिटेन में, वो चाहता हो कि जो ऋषि सुनक की सरकार है इसको अस्थिर कर दिया जाए, ठीक है ना। इस मुद्दे पर कहीं ना कहीं पर आलोचना हो, ब्रिटिश ब्रिटेन में जो भारतीय मूल के लोग रहते हैं वो उनके खिलाफ साजिश करने लगे या कहीं ना कहीं पर उनके खिलाफ विरोध प्रदर्शन हो, ये सब चीज़ें कहीं ना कहीं पर एजेंडे में हो सकती हैं। दूसरा, भारत और ब्रिटेन के बीच में एक ट्रेड डील होने वाली है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है और इससे कहीं ना कहीं पर दोनों देशों को बहुत ज्यादा फायदा होने वाला है। तो हो सकता है कि ये खराब हो जाए, ये भी तो एक एजेंडे में हो सकता है। और तीसरा, आप देखेंगे ब्रिटेन की आर्थिक स्थिति बहुत बेकार है, ठीक है। भारत जो है वो पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था बन चुका है, ये ब्रिटेन को पसंद नहीं आ रहा है, ठीक है। ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था खराब है, ब्रिटेन की राजनीतिक स्थिति अच्छी नहीं चल रही है। इवन यूक्रेन युद्ध को लेकर एक मैं को और अलग से एजेंडा भी बताऊंगा, पहले इस पॉइंट को समझ लो। देखो, घरेलू स्थितियां जो है, जैसे चीन करता है ना, चीन क्या करता है, जो शी जिनपिंग है वो क्या करते हैं, अगर मान लीजिए उनकी छवि खराब हो रही है या उनके खिलाफ विरोध हो रहा है ना चीन में, उस चीज से ध्यान हटकाने के लिए वो भारत के बॉर्डर पर कुछ ना कुछ अस्थिरता फैलाने की कोशिश करते हैं, ठीक है, ताकि लोग जो डोमेस्टिक पीपल हैं, जो चीन के लोकल लोग हैं, उनका ध्यान वहां पर चला जाए और उनकी छवि वाली चीजें जो हैं उनके खिलाफ जो विरोध हो रहा है उसको वो दबा सकें। यही ब्रिटेन कर रहा है, ठीक है। ब्रिटेन में अर्थव्यवस्था खराब है, राजनीतिक स्थितियां अच्छी नहीं है, बहुत सारी चीजें खराब हैं, तो वहां से ध्यान हटाने के लिए भी इस मुद्दे को उठाया गया हो सकता है। तो ये कहीं ना कहीं पर कुछ मुद्दे निकल कर आते हैं। एक चीज और देख लो जल्दी से, देखो आपको पता है ये जो अमेरिका और यूके वाला जो पश्चिम के जो देश हैं, ये भारत से ना फिलहाल की स्थिति में खुश नहीं है। पता है क्यों?
कारण क्या है? देखो, यूक्रेन के मुद्दे पर, यूक्रेन के मुद्दे पर भारत ने इन लोगों का कंप्लीट सपोर्ट नहीं किया है, क्योंकि भारत कहीं ना कहीं पर रूस के साथ खड़ा दिखता है, ठीक है ना। काफ़ी हद तक भारत ने ये चीज़ बताई भी है और भारत ये कहता है कि ये पुराना मित्र है इसलिए हम इनके साथ ही रहेंगे, भारत बैलेंस कर रहा है। लेकिन जबकि अमेरिका ये चाहता था, यूके ये चाहता था कि भारत जो है वो कंप्लीट तौर पर अब इनके पक्ष में आ जाए। ये चीज़ भारत तो नहीं कर सकता है ना, भारत को देखना है रूस इतना पुराना मित्र है, हम आपके भरोसे कैसे आ जाएं, ठीक है। और आप पे तो ट्रस्ट भी नहीं किया जा सकता, कितना सपोर्ट कर रहा है पाकिस्तान को अमेरिका, ठीक है। अभी तक पाकिस्तान दिवालिया हो चुका होता अगर अमेरिका और ये लोग सपोर्ट में ना खड़े होते। अभी कुछ दिन पहले हम लोगों ने एक डिस्कस किया था आर्टिकल जिसमें क्लाइमेट चेंज मतलब फ्लड आया है, बाढ़ आई है पाकिस्तान में, उसके नाम पर किस तरह से ब्रिटेन, अमेरिका, पाकिस्तान को फंडिंग की जा रही है इन देशों द्वारा, ठीक है। तो ये क्या है, ये तो इनका दोगलापन है ना, तो कैसे भारत इन पे यकीन कर लेगा। तो ये जो चीजें लगातार हो रही हैं, पाकिस्तान का सपोर्ट कर रहा है अमेरिका, यूके में BBC इस तरह के मुद्दे भारत के खिलाफ उठा रही है, तो ये भी एक चीज हो सकती है कि यूक्रेन मैटर को लेकर भारत इनके साथ नहीं खड़ा है, इसलिए भारत की छवि को खराब करने की कोशिश की जा रही है और साथ में भारत पर एक दबाव भी क्रिएट करने की कोशिश है। इवन अगर आप देखेंगे 2024 के कई पॉलिटिकल पार्टीज ने यह बात बोली है कि 2024 का जो इलेक्शन है, चुनाव है, इवन जो भारत में मेन स्ट्रीम अभी जो पार्टी है बीजेपी है, उन्होंने ये बात बोला है कि 2024 के चुनाव को प्रभावित करने के लिए कहीं ना कहीं पर इस चीज को, इस एजेंडा को अभी जारी किया गया है, ठीक है, BBC को किया गया है। तो कहीं ना कहीं पर ये अच्छी बात नहीं है, BBC को सोचना चाहिए, भारत सरकार तो एक्शन ले ही रही है इनके खिलाफ, लेकिन कहीं ना कहीं पर ब्रिटेन की सरकार को, ऋषि सुनक को अब थोड़ा सा स्ट्रिक्ट एक्शन लेने की जरूरत है। आप सिर्फ इतना कहकर बच नहीं सकते हैं इस चीज से कि BBC का प्रसारित करती है हमें नहीं पता है, हम सिर्फ फंडिंग करते हैं, उसके बाद हमारा कोई लेना देना नहीं। आप इतना कह के नहीं बच सकते, क्योंकि जब जबकि भारत और यूके के रिश्ते इससे खराब हो सकते हैं, ठीक है। आपको ये भी तो सोचना होगा, आप PM हैं, ठीक है, अगर आपकी कोई कोई चैनल ऐसी चीजें कर रहा है तो कहीं ना कहीं पर आपका संबंध सीधे ही प्रभावित हो सकते हैं। तो इस चीज को लेकर कहीं ना कहीं पर ऋषि सुनक को थोड़ा सा स्ट्रिक्ट एक्शन लेने की जरूरत है। इवन BBC को भी थोड़ा सा आप नैतिकता की तरफ बढ़ना चाहिए। ये सब चीजें करके आप कहीं ना कहीं पर देखो, अभी हो क्या रहा है ना, BBC लॉस में चल रही है काफी, ठीक है, ठीक है, बहुत ज्यादा फायदा उसको नहीं हो रहा है, कोविड के बाद भी चीजें खराब हैं, तो सिर्फ प्रॉफिट के लिए, क्योंकि आपको पता है भारत से जुड़ा अगर कोई मुद्दा होता है ना तो बहुत वायरल होता है, ठीक है। और ये चीज़ पहले काजीरंगा वाले मैटर पे भी हो चुकी है, जब भारत ने बैन किया ना BBC को, तो कहीं ना कहीं पर उसे बहुत ज़्यादा प्रचार इसका हुआ, बहुत ज़्यादा पब्लिसिटी इसको देखने को मिली BBC को, और BBC ने अच्छा खासा प्रॉफिट कमाया। तो सिर्फ एक प्रॉफिट के लिए आप किसी एक देश की छवि खराब करो, ये अच्छी बात नहीं है, ऐसा नहीं होना चाहिए। और भारत को कहीं ना कहीं पर स्ट्रिक्ट एक्शन अब इसके अगेंस्ट लेने की जरूरत है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। टेलीग्राम वगैरह आप ज्वाइन कर सकते हैं पीडीएफ वगैरह के लिए। अगली वीडियो में अपना ध्यान मिलते हैं हम लोग जल्दी से, तब तक अपना ध्यान रखें, अपनी पढ़ाई को बहुत अच्छे तरीके से करते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।